Charles Oliveira ने अभी लेटेस्ट इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने चेल सनन को कोट करते हुए कहा है कि अगर मैं इस्लाम मखाचेव के खिलाफ जीत जाता हूं तो मैं अलेक्जेंडर वोल्कनोव्स्की को चैलेंज करने की बजाय सीधा खबीब को कॉल आउट करूंगा। नमस्कार दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं UFC HOTBOX HINDI। अगर आपको हिंदी में UFC की वीडियोस देखना पसंद है और आपको अगर हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप आगे आने वाली लेटेस्ट वीडियो को मिस ना कर सकें। इस्लाम मखाचेव के साथ UFC 280 में मेगा फाइट होने जा रही है चार्ल्स डो ब्रोंक्स ओलिवेरा की, और ओलिवेरा अभी जो है 11 फाइट विन स्ट्रीक के ऊपर है। और Charles Oliveira ने कहा है कि मैं जैसे ही 12 फाइट विन स्ट्रीक पे आ गया तो मैं सीधा कॉल आउट करूंगा किसको, Khabib Nurmagomedov को। क्योंकि Charles Oliveira बोला कि मेरा एक ही एम है, मैं UFC में हिस्ट्री क्रिएट करने के लिए आया हूँ, लेगेसी क्रिएट करने के लिए आया हूँ। तो अभी मुझे पिछली तीन फाइट से लोग डाउट कर रहे हैं, यानी कि Chandler के खिलाफ फाइट हुई, मुझे डाउट किया लोगों ने, डस्टिन पोरिया के खिलाफ फाइट हुई, डाउट किया मेरे ऊपर लोगों ने, उसके बाद जस्टिन गेची के साथ फाइट हुई, डाउट किया मेरे ऊपर लोगों ने। लेकिन इन तीनों फाइट में जो सबसे ज़्यादा मेरे खिलाफ बोल रहा था वो खबीब ही था, यानी कि हबीब ने हमेशा मेरे ऊपर डाउट किया, लेकिन मैंने हमेशा हबीब को जो है शटअप किया, यानी कि उसका मुंह बंद किया अपने परफॉर्मेंसेस से। और अब तो Charles Oliveira का कहना ये है कि मुझे वेट तो है इस्लाम को हराने का, लेकिन जितनी ज़्यादा खुशी मुझे उसको हराने से होगी उससे ज़्यादा कहीं खुशी मुझे हबीब को कॉल आउट करने से होगी। ये अपनी लोकल लैंग्वेज में अभी रिसेंटली इंटरव्यू दिया Charles Oliveira ने। तो इस इंटरव्यू से हम साफ-साफ ये देख सकते हैं कि जिस तरीके से Charles Oliveira को अंडरडॉग माना जा रहा है पिछली तीन फाइट से, और पिछली तीन फाइट से जैसे Khabib Nurmagomedov जो हैं बिल्कुल चांस नहीं दे रहे इस्लाम के खिलाफ Charles Oliveira को, तो इस बात से Charles Oliveira काफ़ी मतलब कि हाइप्ड अप हो गए हैं, काफ़ी उनका दिमाग ख़राब हो गया है और उनका सोचना ये है कि मैं जीतते ही सबसे पहले कॉल आउट करूँगा तो हबीब को करूँगा। लेकिन ये जो सिनेरियो होगा ये बहुत इंटरेस्टिंग होगा। अभी इस टाइम पर ये बात पहले ही उठने लग गई है कि Charles Oliveira गोट हैं या Khabib Nurmagomedov हैं, लेकिन अगर अभी देखा जाए तो हबीब के आसपास भी Charles Oliveira नहीं है। लेकिन अगर कल को इस्लाम को हरा दिए हरा देता है और उसके बाद हबीब को ये कॉल आउट करता है, और अगर हबीब ये कहता है कि मैं नहीं आ रहा हूँ वापस किसी भी कीमत पर, और फिर हबीब की ना करने के बाद ये वोल्कनोव्स्की को हरा देता है, तो उस टाइम पर हबीब को हटाकर Charles Oliveira बिल्कुल नंबर वन लाइट वेट गोट हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले जहाँ तक मुझे लगता है इस्लाम मखाचेव को हराना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन अगर Charles Oliveira ऐसा कर पाता है तो जब वो कॉल आउट करेगा तो बहुत मज़ा आएगा देखने में। पर हबीब का हमेशा कहना ये है, जब तक फाइट फिक्स नहीं हुई थी ना इनकी, तब तक हबीब यही कहते थे कि पहले मेरा टाइम था, that was Khabib time, but right now it's Charles time. लेकिन जब से फाइट फिक्स हुई है इस्लाम के खिलाफ तो हबीब ने बिल्कुल मोर्चा खोल रखा है ओलिवेरा के ख़िलाफ़ बोलने का, और यहाँ तक कह दिया है कि उसी के घर में जाके उसी के एरिया में, यानी कि टेक डाउन करके उसी के स्टाइल में, यानी कि ओलिवेरा को चॉक आउट करेंगे। तो इतने बड़े बड़े क्लेम हबीब ने कर दिए <laughs> जिसको सुनकर दिमाग ख़राब तो होना ही था ओलिवेरा का, और अब सीधा कॉल आउट होगा हबीब को। आपको क्या लगता है अगर Charles Oliveira जीता तो किसको कॉल आउट करना चाहिए और क्यों कॉल आउट करना चाहिए? जीत भी पाएगा या नहीं? अगर जीतने के बाद कॉल आउट किया तो क्या आपको लगता है हबीब वापस आएगा? मुझे तो लगता है नहीं। आपको क्या लगता है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बताएं। और ये जो अभी बैक फोर्थ जो ये इंटरव्यू दिए जा रहे हैं, ये बस एक दूसरे के ऊपर मेंटल गेम खेला जा रहा है, यानी एक दूसरे के ऊपर मेंटल इफेक्ट डालने के लिए ही ऐसे ऐसे जो है इंटरव्यू दिए जा रहे हैं। लेकिन क्या करें, माइंड गेम तो खेलने पड़ते हैं। तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अपना ध्यान रखें, ऐसी वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much आप, आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए।